होता है क्योंकि सारे फॉर्मूले एक जैसे होते हैं, तो कोशिश करिएगा वो फॉर्मूले याद रखें और मेरी कोशिश रहेगी तो इन फॉर्मूलों को प्रूव भी करवाएंगे बिल्कुल अगले वीडियो में, एक्सरसाइज में नहीं, ठीक है, ओके। हाँ जी, इसमें ये जो फॉर्मूला दिख रहा है by formula I equal to d x under root x square minus a square log x plus under root x square minus a square plus c. इस फॉर्मूले में आप लोग इससे कंपेयर करोगे तो x की जगह x ही चल रहा है, ए स्क्वायर की जगह कितना चल रहा है 4, तो यहाँ लिखेंगे put on a square equal to 4 means a equal to हो जाएगा 2। इस फॉर्मूले में पुट कर दो तो देयरफॉर हमारे इंटीग्रेशन का आंसर हो जाएगा log x plus under root x square minus a square ही है तो डायरेक्ट 4 ही लिख दो प्लस सी। बस इतना ही करना है, इसका सॉल्यूशन ज़्यादा बड़ा नहीं करना। ओके चलिए, हाँ जी, सवाल नंबर 2, आपका इस फंक्शन का इंटीग्रेशन करना है। फॉर्मूला मैंने ये पुराना वाला लिखने दिया, लिखा रहने दिया, question number 1 वाला क्यों लिखने दिया, लिखा रहने दिया, सॉरी। सवाल नंबर 2, सवाल ये है, पिछले सवाल मतलब question number 1 से थोड़ा सा अलग है। वो था x square minus a square माने एक्स स्क्वायर माइनस 4, उसमें ये फॉर्मूला लगा। तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि फॉर्मूले में आप देखना जरा सा डिफरेंस है। अगर मैं ए स्क्वायर पहले लिख दूँ, एक्स स्क्वायर बाद में लिख दूँ, इसका इधर का रिजल्ट पूरा चेंज हो जाएगा, ठीक है, a square minus x square. इसलिए बड़ा ध्यान से रख, फॉर्मूले याद रखना है। ये पूरा फॉर्मूला चेंज होके इसका रिजल्ट बना sine inverse x upon a. ये फॉर्मूला हम अप्लाई करेंगे। अब प्लस सी भी लगाना है, हाँ, ये फॉर्मूला अप्लाई करेंगे तो हमारी ये कोशिश है कि एक्स स्क्वायर के साथ में जो भी दिया है 9 उसे स्क्वायर रूट से बाहर कॉमन करिए। चलिए now I equal to D x under root four by nine minus x square. अगर मैं इस नाइन को कॉमन करूँगा स्क्वायर रूट से बाहर, ठीक है, तो ये वन अपॉन थ्री आ जाएगा। ओके, चलिए, तो I equal to one upon three d x under root, और इस फोर अपॉन नाइन को लिख लीजिए टू अपॉन थ्री का स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर। अब आप इस फॉर्मूले से और इसका कंपेयर करेंगे तो यहाँ पर लिखेंगे on putting a square equal to two upon three का स्क्वायर, मीन्स ए की वैल्यू टू अपॉन थ्री फॉर्मूले में पुट करना है इन फार्मूला नंबर 1। तो I equal to आपका आंसर आ जाएगा, ये वन अपॉन थ्री ऑलरेडी इधर है ही, तो इसका आंसर निकल के आएगा sine inverse x upon a two upon three plus c. एक स्टेप और बढ़ा लीजिए, ये आपकी फाइनल स्टेप हो जाएगी one upon three sine inverse three x upon two plus c. Answer check करने का सबसे बढ़िया तरीका है कि आप इसको डिफ्रेंशिएट कीजिए और डिफ्रेंशिएशन डिफ्रेंशिएट करने पर ये आ जाएगा। ओके, तो इस तरह से आप सॉल्यूशन को चेक कर सकते हैं। सवाल दिया है d x upon nine plus x square. बहुत बढ़िया सवाल है, कुछ नहीं है, बस फॉर्मूला याद होना चाहिए आपको। और इसका फॉर्मूला है d x under under root नहीं है, सॉरी, थ्री का स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर ये। तो अभी यहाँ थ्री का स्क्वायर बनेगा, लेकिन मैं यहाँ ए स्क्वायर लिख रहा हूँ, तो इसका फॉर्मूला है one upon a tan inverse x upon a plus c. आप समझ ही गए होंगे कि इस सवाल में, इस फॉर्मूले में क्या डिफरेंस है। यहाँ ए स्क्वायर है, यहाँ पर नाइन है, तो ए कितना हो जाएगा, थ्री, है ना। तो यहाँ लिखेंगे on putting a square equal to nine या a equal to three in one, therefore I equal to हमारा आंसर आ जाएगा one upon three tan inverse x upon a माने x upon three plus c.
बस भाई ये इतना ही सॉल्यूशन करना है। क्वेश्चन नंबर 4 ये दिया है सवाल और फॉर्मूला यही वाला लगेगा, है ना। बस अब आपको करना केवल ये है कि एक्स स्क्वायर के साथ जो भी कोएफिशिएंट है 1 के अलावा, है ना, उसे आप कॉमन करना है। अब इसे हम कॉमन करेंगे तो वन अपॉन फोर बाहर लिख दीजिए डी एक्स, और ये बचा nine upon four plus x square. थोड़ी सी फॉर्म और मैच कर लो फॉर्मूले से, d x three upon two का whole square plus x square. अब पुट कर दो बस, on putting a square equal to three upon two का square means a equal to three upon two in formula number 1। I equal to one upon four already है ही इंटीग्रल साइन से बाहर, इसका आंसर आ जाएगा कितना, one upon a. One upon a means three upon two और tan inverse x upon a, a की जगह थ्री बाई टू पुट कर रहे हैं, तो I equal to ये वन अपॉन टू से ये टू टाइम्स माने थ्री टू जा six, tan inverse two x upon three plus c. बस यही हमारा आंसर है। नंबर 5 I equal to, ये फॉर्मूला मैंने लिखा रहने दिया। अब आप थोड़ा और याद रखो, पिछले सवाल में स्क्वायर रूट नहीं था इसलिए फॉर्मूला लगाया, अब आ गया स्क्वायर रूट। स्क्वायर रूट लगते ही पूरे फॉर्मूले की शक्ल बदल जाएगी, ठीक है। उसका इसका फॉर्मूला हो जाएगा log x plus under root a square plus x square plus c, ठीक है। तो थोड़ा थोड़ा सा अंतर देखो, स्क्वायर रूट नहीं था तो टेन इनवर्स वाला लग गया, one upon a tan inverse x upon a, और इसमें स्क्वायर रूट आ गया है तो आपका formula log x plus under root a square plus x square है ना। हाँ, ये रूल अपन को फॉलो करना ही है कि सबसे पहले 4 कॉमन निकालिए, i equal to x square का कोएफिशिएंट 1 बना के चलना है। तो इस 4 कॉमन निकालेंगे तो स्क्वायर रूट से बाहर वन अपॉन टू आएगा, d x under root twenty five upon four plus x square, one upon two d x under root, इसको लिख दो फाइव अपॉन टू का square plus x square on putting A square equal to five upon two का स्क्वायर इन फार्मूला नंबर 1। तो I equal to one upon two formula number 1 के अनुसार log x plus under root five by two का whole square plus x square plus c. एक बात और बता दें आपको, आप आंसर यहाँ छोड़ सकते हैं, मगर हर सवाल के आंसर में आपका जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन है वो इसी फॉर्म में आंसर शीट में दिया होगा, तो आप यहाँ इसको सॉल्व करके आंसर इसी फॉर्म में लाएंगे। ठीक है, अब इस फॉर्म में कैसे आएगा देखते हैं। I equal to one upon two log x plus under root ये twenty five plus four x square upon four, okay, plus c. ये x plus under root twenty five plus four x square, four को स्क्वायर रूट से बाहर कर दीजिए। अब एलसीएम ले लो, one upon two log two x plus under root twenty five plus four x square upon two plus c. तो I equal to one upon two log two x plus under root twenty five plus four x square minus log two plus c. हाँ जी, आप बिल्कुल करेक्ट, बिल्कुल एक्यूरेट आंसर मिलाना चाहते हैं तो मैं पिछले वीडियो में ये क्लियर कर चुका हूँ कि इंटीग्रल कांस्टेंट ये सी के बारे में हमें नहीं पता, अनिश्चित है, इसलिए इन समाकलनों का नाम भी अनिश्चित समाकलन, INDEFINITE INTEGRAL, माने हमें यहाँ फंक्शन मतलब पूरे आंसर के बारे में परफेक्ट नहीं पता, फंक्शन तो यही आएगा लेकिन ये इंटीग्रल कांस्टेंट ही रहेगा, ये सी रहेगा या सी के साथ और क्या रहेगा, इसलिए सारे एब्सोल्यूट कांस्टेंट वैल्यू हटाकर केवल सी लिखा जाता है। ठीक है, क्योंकि सी के बारे में खुद नहीं पता कि वो है कितना, तो सी में से माइनस लॉग टू माइनस करें तो पता क्या चलेगा, इसलिए केवल प्लस सी रखा जाएगा। और इसको कई लोग निगलेक्ट करना बोलते हैं, निगलेक्ट नहीं होता, मतलब यहाँ इसके बारे में अपन को पता ही नहीं है कि है कितना, इसलिए केवल प्लस सी से उसको बैलेंस किया जाता है, इसलिए इसका नाम इंटीग्रल कांस्टेंट है। और अनिश्चित सवाल नंबर छः, वैसे तो बहुत सरल है, कुछ नहीं है, फॉर्मूला लगेगा डायरेक्ट, मगर आप लोग ध्यान से इस फॉर्मूले को याद रख के चलना है। ये फॉर्मूला इसमें जो लगेगा वो इतना इम्पोर्टेंट है, इतना इम्पोर्टेंट है कि इसका यूज आज से कम से कम पचास जगह यूज़ करोगे। A O I application of integration में भी इसका यूज़ काफ़ी जगह होता है, ठीक है। सर्कल का एरिया, एलिप्स का एरिया सब इसी से फाइंड होता है, इसलिए इस फॉर्मूले को भाई पक्का याद कर लो। ये इसमें जो फॉर्मूला लगेगा ये वाई फॉर्मूला, तीन है ऐसे फॉर्मूले, तो अभी तो हाल फिलहाल आप ये याद कर लो, A square x square d x one upon two x under root a square minus x square plus a square sine inverse x upon a plus c. Now I equal to formula बड़ा ज़रूर है मगर आपको याद करना पड़ेगा, ठीक है। प्रूफ भी हो जाते हैं लेकिन प्रूफ भी सब बड़े ही हैं इसके, कोई आसान नहीं है। चलिए तो हम फॉर्मूले के अनुसार इस सवाल को लिखेंगे तो फोर की जगह यहाँ ऐसा करो टू का स्क्वायर लिख लो और माइनस एक्स स्क्वायर। यहाँ on putting a square equal to four in formula one, okay. चलिए फॉर्मूले में ए स्क्वायर की जगह फोर और ए की जगह टू पुट कर दीजिए, तो one upon two x under root two का स्क्वायर माइनस एक्स का स्क्वायर प्लस टू का square sine inverse x upon two plus c. एक स्टेप और लिख दो, बाकी का आपका आंसर यही सही माना जाएगा। फोर माइनस एक्स स्क्वायर और plus four sine inverse x upon two और प्लस सी, बस। सवाल नंबर सात और सवाल नंबर पाँच बिल्कुल सेम टू सेम है, सेम फॉर्मूला लगना है, सेम मेथड लगना है। इसमें भी आप पहले एक्स स्क्वायर के साथ में जो छत्तीस दिखाई दे रहा है थर्टी सिक्स, इसको कॉमन निकालिए। कॉमन निकालने के बाद जो फॉर्मूला हमने क्वेश्चन नंबर फाइव में यूज़ किया था बिल्कुल same same process same method question number five की तरह सॉल्व कर दीजिए। Okay, x square minus four, Question number 8, हाँ यहाँ पर फॉर्मूला अलग लगेगा। अगर ये एक्स स्क्वायर प्लस फोर होता तो one upon a tan inverse x upon a वाला लगता, लेकिन यहाँ पर है d x x square minus four, तो यहाँ पर फॉर्मूला ये जो लगेगा मैं वो लिख रहा हूँ, x square minus a square का one upon two a log x minus a x plus a और प्लस सी। बस फॉर्मूले में आप वैल्यू पुट कर दो on putting a square equal to four या a equal to two in formula number 1। तो देयरफॉर आपका आंसर बस डायरेक्ट ही आ जाएगा, two into two log x minus two और x plus two plus c, बस यही आंसर है। बस बाहर टू इंटू टू फोर लिख। सवाल नंबर 9, बिल्कुल सवाल नंबर 8 वाला ही फॉर्मूला लगेगा, इसलिए मैंने ऑलरेडी लिखा रहने दिया यहाँ पर, ठीक है। बस अंतर है तो क्या है कि इसमें एक्स स्क्वायर और नीचे एक्स स्क्वायर माइनस फोर, तो ये प्रॉपर फ्रैक्शन नहीं है। एक बात बता दें आप लोगों को, बिल्कुल याद कर लो और माइंड में गांठ बांध लो कि अगर प्रॉपर फ्रैक्शन नहीं है। हाँ एक चीज़ और, अब आप कुछ बच्चे बोलेंगे प्रॉपर फ्रैक्शन, हिंदी में बोलते हैं इसको उचित भिन्न, उचित भिन्न। अब मैं बताऊं आपको उचित भिन्न किसे बोलते हैं, जिसमें हर की घात बड़ी होना चाहिए अंश से, मतलब degree of denominator is greater than degree of numerator then fraction is called proper fraction. तो इस समय ये क्या है, improper, improper fraction. Improper fraction माने विषम भिन्न, हिंदी में इसको बोलते हैं विषम भिन्न। तो जब तक इम्प्रॉपर फ्रैक्शन होगा आप इंटीग्रेशन नहीं करिएगा उसको, जब तक प्रॉपर ना बना लें। अब हम इसे प्रॉपर बनाएंगे कैसे, सीधी सी बात है, डिवाइड दे दो एक्स स्क्वायर में एक्स स्क्वायर माइनस फोर का एक बार जाएगा x square minus four minus divide आप सब लोग दे ही लेते होंगे, क्लास सेवन एट्थ से चालू हो जाता है, तो ये बचा 4, ठीक है। अब हम फ्रैक्शन लिखने का तरीका क्या होता है, fraction x square upon x square minus four equal to quotient plus remainder upon divisor. Okay, अगर आप इसका एलसीएम लेके सॉल्व करोगे ना तो x square minus four plus four cancel हो जाएगा, एक्स स्क्वायर ही बचेगा। तो ये भिन्न लिखने का क्या तरीका है, भागफल धन शेषफल बटे भाजक, और इंग्लिश में बोलते हैं fraction equal to quotient plus remainder upon divisor. ठीक है, तो इस कंसेप्ट को याद रखिए। जब आपका प्रॉपर फ्रैक्शन ना हो तो उसे प्रॉपर फ्रैक्शन बनाइए डिवाइड देके, और डिवाइड देके फ्रैक्शन को कैसे लिख लिया ना प्रॉपर में कि quotient plus remainder upon divisor. तो रिमाइंडर अपॉन डिवाइजर वाला जो पोर्शन होगा वो प्रॉपर फ्रैक्शन बन चुका होगा। ओके, तभी इंटीग्रेशन करना, अदरवाइज पूरा सॉल्यूशन गलत होने की संभावना बन जाती है। तो मैं x square minus x square upon x square minus four को रिड्यूस कर रहा हूँ प्रॉपर फ्रैक्शन में, कैसे, one plus four upon x square minus four d x. तो बिल्कुल सवाल नंबर एट ही बन गया, वन डी एक्स अलग कर दो और four one upon x square minus four d x. तो वन का इंटीग्रेशन एक्स हो गया और फोर, और फॉर्मूला यही लगा देंगे, इसमें भी ए की जगह टू पुट कर दो तो वन अपॉन टू ए और लॉग एक्स माइनस टू और x plus two plus c, ये फोर से फोर कैंसिल कर देना। तो ये लास्ट स्टेप है इस सवाल की, x plus log x minus two upon x plus two plus c. Under root twenty five minus nine x square. सवाल दस में नाइन को पहले कॉमन करना पड़ेगा। नाइन को कॉमन करते ही ये सवाल बन जाएगा बिल्कुल सवाल नंबर छः की तरह, सिक्स की तरह सॉल्व कर देना, वही वाला फॉर्मूला लग जाएगा जो मैंने बार बार बताया, वो काफ़ी बार यूज होता है उस फॉर्मूले को, तो वही पक्का याद कर लेना। ठीक, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ये भी आपका प्रॉपर फ्रैक्शन नहीं है। आप पहले इसको प्रॉपर फ्रैक्शन बनाओगे और प्रॉपर फ्रैक्शन बनाने के बाद बिल्कुल ऊपर जो एक सवाल दिया है उस जैसा बन जाएगा, one upon a tan inverse x upon a वाला फॉर्मूला लग जाएगा और आप इसको सॉल्व कर सकते हैं सेल्फ do you. Okay, सवाल नंबर बारह इसको करते हैं, हालांकि ये भी सिंपल है। आप x plus one को x plus one ना पढ़ते हुए इसको x ही रीड करिए, तो ये dx under root x square plus two का स्क्वायर है ये, ठीक है। I equal to, आगे जितने भी सवाल बनेंगे ना तो आपको कोई मतलब इस इसका फॉर्मूला मत खोल देना, आपको इसका वर्ग समीकरण मत बना बना देना, नहीं तो फिर लौट के यही फॉर्म बनानी पड़ेगी, ठीक है। मतलब इसी फॉर्म में बनाने पड़ेंगे जितने भी वर्ग समीकरण क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, ये ऑलरेडी बना हुआ है, तो यहाँ डायरेक्ट हमारा फॉर्मूला लग रहा है कौन सा, x square plus a square वाला, इसका formula log x plus under root x square plus a square plus c, और इसमें वैल्यू पुट पुटिंग कर दो, पुटिंग x की जगह x plus one and a square की जगह four. Okay, x plus one को टी मान के भी कर सकते थे, लेकिन कोई फ़र्क नहीं है, इसमें तो डायरेक्ट वैल्यू पुट करो, कोई दिक्कत नहीं है। तो i equal to log x की जगह x plus one plus under root x square plus मतलब सॉरी x प्लस वन का होल स्क्वायर और प्लस फोर प्लस सी, ठीक है, इतना सॉल्यूशन सफिशिएंट है। ओके, सवाल नंबर तेरह, सही पूछो तो ये पिछली एक्सरसाइज में हो चुका है ऐसा सवाल। आप यहाँ पर देखिए, अगर स्क्वायर रूट लगा होगा तो प्रॉपर प्रॉपर के चक्कर में मत पड़ना, तो ठीक है, इसे तो आपको डायरेक्ट टी सपोज करना पड़ेगा। और टी हम किसे लें वो देखो, हम ऐसे फंक्शन को टी पुट करेंगे जिसका डेरिवेटिव कितना हो, एक्स स्क्वायर। तो एक्स स्क्वायर किसका डेरिवेटिव होता है, एक्स क्यू का, मतलब एक्स एक्स की घात तीन का अगर अवकलन करेंगे तो एक्स स्क्वायर हमें मिल जाएगा, एक्स स्क्वायर डी एक्स। तो हमने एक्स की पावर थ्री को टी मानना है और ऑन डिफ्रेंशिएट, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो टी का डी टी और ये three x square d x, तो d t by three x square d x.
one, same pattern पे है, पिछले पिछली एक्सरसाइज में हो चुके हैं ऐसे सवाल। एक्स स्क्वायर डी एक्स और अंडर रूट इसको लिख लो पहले वन प्लस एक्स की पावर थ्री का स्क्वायर, सिक्स है ना, तो थ्री टू जा सिक्स। अब इसे टी की फॉर्म में कन्वर्ट कर दो तो एक्स स्क्वायर डी एक्स की जगह लिख दो डी टी बाई थ्री और ये under root one plus t square, ठीक है। तो यहाँ लिख देना from first and second equation से, तो वन अपॉन थ्री, अब बाद में टी की वैल्यू रख दो, या सॉरी अभी तो फॉर्मूला लगाना है, तो लॉग इसमें फॉर्मूला जो लगेगा वो ये लगेगा log x plus under root x square plus a square plus c वाला, और इसमें हमें फॉर्मूले में पुट करना है x की जगह कितना, t, कैपिटल एक्स की जगह, और ए स्क्वायर की जगह वन लिख देता हूँ मैं। ऑन पुटिंग कैपिटल एक्स की जगह कितना, टी यूज़ करना है, और ए स्क्वायर की जगह वन पुट करना है इस फॉर्मूले में। तो ये आंसर आएगा हमारा I equal to one upon three log t under root t square plus one plus c. बाद में टी की वैल्यू भी पुट कर दो, टी हमने कितना माना था, लॉग टी कितना माना था, एक्स क्यू, तो x cube under root x की power six plus one plus c, और ये ही आपका फाइनल आंसर। सवाल नंबर चौदह, ये भी इलेवन सी की तरह ही है, इलेवन सी में है इस तरह के क्वेश्चंस। आप इसका सॉल्यूशन ध्यान से देखिए और ये डिफरेंशियल इक्वेशन आगे भी डेफिनेट इंटीग्रल में आएगा। तो x upon under root x square minus one d x अलग कर लो और one upon under root x square minus one d x अलग कर ले। ओके, अब ध्यान से समझना, इसमें और मतलब इस वाले इंटीग्रेशन में और इस वाले इंटीग्रेशन में थोड़ा डिफरेंस है। इसमें x दिया है, इसमें x नहीं दिया। इसमें डायरेक्ट फॉर्मूला लगेगा लेकिन इसमें डायरेक्ट फॉर्मूला नहीं लगेगा। इसमें हमें किसकी तरह सॉल्व करना पड़ेगा इसको, इलेवन सी में जिस तरह से क्वेश्चन सॉल्व किए थे, under root x square minus one को टी सपोज करना पड़ेगा इस x की वजह से। यहाँ तो डायरेक्ट फॉर्मूला लग रहा है, ये जो न्यू वाले इलेवन ई वाले फॉर्मूले। तो यहाँ सबसे पहले लिखेंगे let t equal to under root x square minus one. आपको पता है कि जब भी स्क्वायर रूट में फंक्शन मानते हैं हम टी, तो स्क्वायरिंग करके ही डिफ्रेंशिएट करेंगे। On differentiating Two t d t, two x d x, two से टू कैंसिल आउट कर दो तो t d t equal to x d x. हाँ, एक बात और ध्यान रखा करो, t equal to under root x square minus one यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, तो कॉपी चेक करने वाले सर जी आपका सॉल्यूशन देख के कंफ्यूज ना हो जाए कि t इन्होंने इसके लिए लिया है कि इसके लिए लिया है। इसलिए एक काम और कर दिया करो, इस वाले इंटीग्रेशन को I one suppose suppose कर दो और इस वाले इंटीग्रल को आई टू सपोज कर दो। तो हमने यहाँ काय के लिए टी लिया है, फोर I one के लिए, ठीक है। यहाँ तो इस वाले में तो आई टू में तो डायरेक्ट फॉर्मूला लग रहा है, तो I equal to x d x की जगह क्या रख दें, टी डी टी, और इस स्क्वायर रूट को क्या माना था हमने, टी, फिर माइनस, इसमें डायरेक्ट फॉर्मूला लगा रहे हैं log x plus under root x square minus one plus c. ये टी से टी कैंसिल हो गया, वन बचा, वन का इंटीग्रेशन टी कर दीजिए तो ये टी आ जाएगा minus log x plus under root x square minus one plus c, और बाद में टी की वैल्यू पुट कर दो, टी हमने सपोज किया था under root x square minus one, x plus under root x square minus one plus c, ये हमारा आंसर है। question number 15, बिल्कुल 14 का जो फर्स्ट पार्ट चला है ना, इस पूरे स्क्वायर रूट को टी सपोज कर लेना, बिल्कुल इसका जो ये वाला पार्ट चलता चलाया उसकी तरह सॉल्व हो जाएगा और टी की वैल्यू रिप्लेस कर देना, आंसर आ जाएगा।